गुद मॉर्णिंग ओल ओफ यू आज हम क्या पड़ेंगे आज हम पड़ेंगे आई की मात्रा के वाक्य कर हमने क्या पड़े थे आई की मात्रा के श्यप्द पड़े थे आज हम क्या पड़ेंगे आज हम आई की मात्रा के वाक्य पड़ेंगे क्या पड़ेंगे आई की मात्रा के वाक्य इससे पहले हमने क्या पड़े थे आई की मात्रा के श्यप्द पड़े थे अब इन सब्दों से क्या बनाएंगे अब इन सब्दों से वाक्य बनाएंगे क्या बनाएंगे आई की मातरा के जो सब्द है उनसे क्या बनाएंगे आई की मातरा के वाक्य बनाएंगे क्या बनाएंगे आई की मातरा के वाक्य बनाएंगे ओके तो आज इन क्या पढ़ते हैं आई की मातरा के वाक्य पढ़ते हैं भईया ने देखी मेनारानी, चैन से बेठी है सयानी, भईया ने क्या देखी? भईया ने मेनारानी को देखी, किसको देखी? मेनारानी को देखी, जो क्या बेठी है? जो चैन से बेठी है, कैसी बेठी है? चैन से बेठी है सयानी, भईया ने देखी मेनारानी, चैन से बेठी है सयानी, क्या बेठी है? चेन से बेठी है, गवईया एक बेल गाड़ी लाया, गवईया क्या लाया, गवईया एक बेल गाड़ी लाया, कैलास उसे देख घबराया, कैलास उसे देख के घबराया, कैलास उसे देख के घबराया, मैनारानी, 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 डाल पे बेठी मैनारानी, मैनारानी किस पे बेठी है, मैनारानी डाल पे बेठी है, किस पे बेठी है, मैना हमें क्या सुनाएगी मैना हमें गीत सुनाएगी सबका दिल बहिलाएगी मैना रानी मैना रानी डाल पे बेठी मैना रानी वईरा हमें गीत सुनाएगी मैना हमें क्या सुनाएगी मैना हमें गीत सुनाएगी सबका दिल पहलाएगी सबका दिल क्या करेगी सबका दिली वो बहलाएगी मैना रानी मैना रानी डाल पे बेठी मैना रानी मैना हमें गीत सुनाएगी सबका दिली बहलाएगी सबका दिल क्या करेगी वो बहलाएगी मैना रानी मैना रानी मैना रानी डाल पे बेठी मैना रानी मैना हमें गीत सुनाए कि सबका दिल पहलाएगी गया आई वैसाली का भया आया वैसाली का भया आया वैसाली का क्या आया वैसाली का भया आया भया एक गया लाया भया एक क्या लेक्या आया भया एक गया लाया वैसाली का भया आया भईया एक गईया लाया भईया क्या लाया एक गईया लाया गईया पेदल पेदल आई गईया कैसे आई गईया पेदल पेदल आई कैसे आई गईया पेदल पेदल नईना उसे देखने आई नईना उसे क्या आई नईना उसको देखने आई तो आज आपको क्या पढ़ना है? आज आपको आई की मातरा के वाक्य पढ़ने हैं क्या पढ़ने है? आई की मातरा के वाक्य पढ़ने है इससे पहले आपने क्या पढ़ने थे? आई की मातरा की शिब्द पढ़ने थे अब इन सब्दों से क्या बनाने आपको वाक्य बनाने और इनको वाक्यों को अच्छे से पढ़ने का अभ्यास करना है क्या करना है इन वाक्यों को अच्छे से पढ़ने का अभ्यास करना है इनको बार बार पढ़ना और इनको अच्छे से समझना है और उनको अच्छे से समझने का और पढ़िने का क्या करना है अभ्यास करना है ओके बच्चो आज के लिए इतना ही काफी है कल हम पढ़ेंगे नेक्स टोपिक ओके ठेंक्यू बच्चो